हाँ जी, अब बात करें हम लोग <clears throat> Risk Management में एक क्वेश्चन था, वैल्यू एट रिस्क, वार को अब छोड़ने की गलती मत करना, वार करके जाना। ज़्यादा क्वेश्चन है नहीं है, दो तीन ही क्वेश्चन है, उसमें से एक क्वेश्चन ही आपको करना पड़ेगा। देखिए क्या सर ये क्वेश्चन कब आया था? ये आया था एग्जाम में 2023, मई 2023। हालांकि डिस्कशन किया होगा, ऐसा तो है नहीं कि डिस्कशन नहीं किया होगा, पर फिर भी एक आखिरी बार और ले लेते हैं, याद तो होगा नहीं आपको। सर वार कैसे निकालते थे? तो वार का एक फॉर्मूला था एक्स जेड स्टैंडर्ड डेविएशन। हम वार में क्या निकालते थे याद करवा देता हूं। हम वार में निकालते थे कि मैक्सिमम हम शेयर मार्केट में कितना पैसा लगा सकते, मैक्सिमम रिस्क कितना ले सकते, रिस्क, मैक्सिमम पॉसिबल रिस्क, और उसके हिसाब से यहाँ इन्वेस्टमेंट दिया रहता था, जितना डेविएट हो सक होता था। और जेड का मतलब क्या होता था? जेड का मतलब होता था आपका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस 99%, 95%। तो उसके हिसाब से मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता था ये निकालते थे। और कभी-कभी क्वेश्चन घुमाकर पूछता था। हाँ याद है, एक क्वेश्चन ऐसा करवाया होगा मैंने आपको कि आपको रिस्क दे देगा कि यार मैक्सिमम हम इतना लॉस बियर करने को तैयार है, और आपको ये और ये प-, पता, अ, दे देगा और कहेगा कि बताओ हम मैक्सिमम कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं ताकि हम उतना लॉस बियर करने को तैयार हैं। ठीक है सर, ये क्वेश्चन देखिए क्या, यस मैं वार पढ़ाने नहीं आया हूँ, एक क्वेश्चन आ गया था उसी को मैं डिस्कशन कर रहा हूँ। Mister Bull is a rational risk taker, he takes his position in a single stock for 4 days a week. मतलब सर वो, वो 4 दिनों के लिए पैसा लगाना चाहता है, 4 दिनों के लिए। He does not take a position on Friday to avoid weekend effect. ठीक है, हम फ्राइडे को छोड़ दो, सैटरडे को भी छोड़ दो, संडे को तो वैसे ही छोड़ते हैं, मंडे को पैसा लगाएंगे शेयर मार्केट में और थर्सडे को अपना पोजीशन क्लोज कर देंगे। मंडे लगाना, थर्सडे, मतलब 4 दिन के लिए हम खेलने को तैयार हैं। He transfer the amount of on Monday morning, Monday morning को पैसा लगाएंगे और विड्रा कर लेंगे हम फ्राइडे मॉर्निंग को, टेंशन खत्म। मंडे मॉर्निंग से फ्राइडे मॉर्निंग 4 दिनों के लिए। He desire to make a maximum investment, और पूछ रहा है कि मैक्सिमम बताओ हम कितना पैसा लगाए। भाई साहब तो मैक्सिमम कितना लॉस आप झेलने को तैयार हो।
VaR should not exceed the balance. बोले हम, हम कितना पैसा लगाने को तैयार है, तो बोले जो रिस्क है, रिस्क वो ज्यादा नहीं होना चाहिए। जो वार निकलता ना आपका, फॉर्मूला लिखा हूं कि मैंने, वार ये ज्यादा नहीं होना चाहिए। किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए? Should not exceed the balance lying is in bank account. Bank account में जितना पड़ा हुआ है पैसा उससे ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए। तो बैंक में कितना भाई? The position by his manager as per standing instruction is taken on the free balance available in the bank account in the morning on each Monday. बोले मंडे को मॉर्निंग, मंडे मॉर्निंग को जो पैसा होगा ना आपको पता लग जाएगा, उतने का आप लॉस बियर करने को तैयार। अब आगे लिखा मंडे मॉर्निंग को कैपिटल मार्केट मतलब पैसा लगाने से पहले पहले आपको आपके अकाउंट में he has transferred an amount of कितना रुपए है, बोले 11 करोड़ है। चलो हम 11 करोड़ रुपया का लॉस बियर करने को तैयार है। टोटल कितने दिन में? 4 दिन में। 11 करोड़ डूब जाए तो डूब जाए। फिक्स्ड डिपॉजिट आल्सो, और सुनो, और फिक्स्ड डिपॉजिट का भी पैसा आ रहा है, कब आ रहा? मंडे मॉर्निंग को। 11 करोड़ तो है और फिक्स्ड डिपॉजिट और आएगा, और साफ साफ बोला कि जितना बैंक अकाउंट में पैसा है उतना हम लॉस बियर करने को तैयार है, उससे ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए ना। तो 11 करोड़ ये है और फिक्स्ड डिपॉजिट मैच्योर होगा। और बोले द मैच्योरिटी अमाउंट और कितना आ गया, sixty three lakh forty two five six zero. मतलब सर 11 करोड़ तो पहले से हमारे अकाउंट में है, 1100 लाख, और साथ में ये भी पैसा आ गया। कहाँ आ गया? बैंक अकाउंट में। और कब आ गया? मंडे मॉर्निंग। आगे क्या लिखा है? However Mister Bull received the intimation of the same in the evening. मतलब किस चीज का इंटीमेशन? इंटीमेशन मिला इसको कब मिला? बोले सुबह नहीं मिला, शाम को मिला, जबकि हमको तो मरने, मंडे मॉर्निंग को पैसा लगाना है। तो यहाँ जब क्वेश्चन आया था ना तो मेरे माइंड में थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा था, यार 11 करोड़ रुपए वार है या फिर इसको भी लेना है, क्या इसको भी हम 11 करोड़ रुपए से खेलने को तैयार है, उतना लॉस हम सहने को तैयार है, पर ये भी तो बैंक अकाउंट में आ गया था, तो मैंने तो इसको प्लस कर दिया था। फिर पता, फिर आगे एक सेंटेंस आ गया कि नहीं नहीं इसका इंटीमेशन तो हमको शाम को मिला है तिरसठ lakh forty two five six zero का। तो मुझे ऐसा लगा कि यार सिर्फ 11 करोड़ से खेलना है। <clears throat> आईसीएआई ने क्या किया है, बोले ये किया और साथ में इसको भी प्लस कर दिया। मतलब सर ये लाइन का मतलब क्या हुआ कि इंटीमेशन, वो इंटीमेशन जो है शाम को मिला, उसको किसके विषय में कहना चाहता हूँ वो मुझे नहीं मालूम, ठीक है, अभी टाइम में नहीं है हमें सोचने। अच्छा बोले पूरे से मत खेलना, 1000 रुपए तो भैया आपको रखना ही पड़ेगा बैंक में, 1000 रुपए इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी किया। It mean sir ये टोटल है, कितना टोटल हम लॉस बियर करने को तैयार है, इसमें से 1000 रुपए माइनस कर देंगे तो वो आएगा वार, पर वो वार कितने दिन का आएगा? 4 दिन का, 4 दिन का।
जेड स्कोर दे रखा है, ठीक है, और आपको 99 2.33 अगर देखा जाए तो यहाँ आ जाएगा 2.33 इंटू इंटू अमाउंट हमको निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन बाद में, और वार हमको पता लग गया, और वार कितना आ गया, कहाँ है कैलकुलेटर सर, ग्यारह सौ लाख, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ lakh plus six three four two five six zero minus thousand. Sir हम खेल सकते हैं, पर ये तो चार दिन का है। हाँ सर, अगर मैं कहूँ तो मैक्सिमम चार दिन में, अब यहाँ समझना ये तो चार दिन है, तो सर स्टैंडर्ड डेविएशन हम चार दिन का ले लेंगे तो भी चल जाएगा। पर अगर आप स्टैंडर्ड डेविएशन एक दिन का ले रहे हैं तो फिर वार भी हमको कितने दिन का लेना पड़ेगा, एक दिन का लेना पड़ेगा। वो डिपेंड करता है कि आईसीएआई ने कैसे किया, किस कैसे भी कर लो आंसर वही आएगा। तो देखो ध्यान से, स्टैंडर्ड डेविएशन की बात मैं बाद में करूंगा। अगर यहाँ की बात करो, एक्स और वाई क्यों है भाई, अच्छा दो है, दोनों में से किसी स्टेप बोले हम एक्स में भी पैसा लगा सकते, वाई में भी पैसा लगा सकते, और ये रिटर्न दे रखा है, और रिटर्न सर ये वीकली है कि एनुअल है कि कैसे है मुझे नहीं मालूम, पर यहाँ अगर अच्छे से देखो, the other information with respect to stock X and Y which are under, उन्होंने आपको रिटर्न दे रखा, उन्होंने आपको स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं दे रखा, तो स्टैंडर्ड डेविएशन हम निकाल लेंगे। कितने दिन है, एक दो तीन चार पाँच दिन का दे रखा, तो ठीक पाँच दिन का कहाँ है, ये तो सर रिटर्न है, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना बस। तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करने से जो रिटर्न निकलेगा सर वो पर एनम निकलेगा कि वन डे का निकलेगा। तो other information with respect to stock X and Y which are under consideration for this week, this week return ये हो सकता कि सर ये वीकली रिटर्न निकलेगा छह परसेंट सात परसेंट, ये क्लियरिटी नहीं थी, तो हमने डे बेसिस पे ले लिया कि यार एक दिन में इतना भी रिटर्न हो सकता, इतना भी हो सकता, इतना भी हो सकता, इतना भी। इन्होंने क्या किया, इतना करने के बाद ये बनाया इन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न। ये एक्सपेक्टेड रिटर्न वन डे का है, यही दुख की बात है, वन डे। और ये डेविएशन कब का निकला, वन डे वेरिएंस, और फिर ये वन डे का स्टैंडर्ड डेविएशन। अगर ये वन डे का स्टैंडर्ड है, ऐसे एक्स का भी किया और ऐसे वाई का भी किया होगा, ठीक। अब पैसा लगाने का सोच रहा तो मैंने बोला था इतना दोनों को प्लस किया और हजार रुपया माइनस किया, तो ये आ गया सर। ये टोटल लॉस कितने दिन का है, चार दिन का। तो मुझे कब का निकालना है, वन डे का। वन डे का कैसे निकालते हैं आपको मालूम है, फोर डे वार पता है, तो वन डे वार सर स्क्वायर रूट करके निकाल लेते हैं, ठीक है। मतलब जो भी आया डिवाइडेड बाय फोर, या फिर डेविएशन आप चार दिन का निकाल लो, ठीक है। तो ये आ गया मैक्सिमम लॉस, फिर तो कर लिया आपने, ठीक है सर। तो अगर मैं कहूँ ये आ गया मेरा वन डे वार, तो वार five eight one seven zero seven Eight zero is equal to X into standard Z कितना है टू पॉइंट थ्री थ्री और स्टैंडर्ड डेविएशन अब एक दिन का लेना पड़ेगा one point one four percentage, तो एक्स का वैल्यू निकाल लोगे और एक्स का वैल्यू ये आ गया। ठीक है, क्वेश्चन अच्छा था पर क्वेश्चन में कुछ चीज़ें क्लियर नहीं थी। क्या क्या चीज़ें क्लियर नहीं थी? एक तो यार वो इंटीमेशन वाली बात, और दूसरा कौन सी बात, दूसरा सर ये डेज वाली बात की ये रिटर्न जो है ये डे वन डे का है क्या? हाँ जी वन डे का, ठीक है, ओके। बस Risk Management में यही क्वेश्चन है जो आपको देख के जाना।